तो लो आ गए हम फिर से एक और हॉल वीडियो लेके और ये वाली हॉल वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि इसमें मैं दिखाने वाली हूँ लहंगे जिसमें कि छः लहंगे हैं, meesho से मंगाए हैं। और meesho के लहंगों के साथ थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है क्योंकि कई बार बहुत लोगों के साथ और मेरे साथ भी ऐसा हुआ है कि लहंगे की जगह बहुत कुछ अलग आया है। क्योंकि सेलर अलग अलग होते हैं, इसलिए चीज़ों के साथ प्रॉब्लम होती है। तो हम meesho को बुरा इसमें नहीं बोल सकते क्योंकि meesho एक प्लेटफॉर्म है, वहाँ अलग अलग सेल सेल करते हैं प्रोडक्ट्स को। ठीक है, तो देखना चालू करते हैं अपने पहले लहंगे से। देखो, पहला जो लहंगा है वो बहुत वायरल लहंगा है meesho का, मुझे लगता है कि शायद सबसे ज़्यादा वायरल है क्योंकि ना उसका प्राइस है eleven hundred forty one rupees, rating है फोर की और पिक्चर रिव्यू है हंड्रेड पिक्चर रिव्यू पड़े हैं, मतलब बहुत सारे लोगों ने इसको बाय किया है। तो ये लहंगा देखते हैं कैसा आया। पिक्चर में तो बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है। इसमें लहंगा है, ब्लाउज़ है, चुन्नी है और इसमें लिखा है लहंगा स्टिच्ड है बट ब्लाउज़ स्टिच्ड नहीं है। तो देख लेते हैं हमें कैसा रिसीव हुआ है। ये कुछ इस तरीके की पैकेजिंग थी। मैंने अनपैक पहले कर कर के देख लिया है कि हाँ जो मंगाया था वही आया है कि नहीं आया। तो इसमें तो जो पिक्चर में दिखाया था एग्जैक्ट सेम है, कुछ भी अलग नहीं है कि जो मैं बताऊं। ठीक है, दिखाती हूँ लहंगा कैसा है। क्वालिटी बहुत ज़्यादा है, लहंगा बहुत लाइट वेट है। ठीक है, तो ये है इसका स्कर्ट जो कि हमें सिला हुआ रिसीव हुआ है और साथ में ना इन लोगों ने नाड़ा भी दिया है जिसकी बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है। इस लहंगे की दो चीज़ तीन चीज़ें मुझे जो बहुत ज़्यादा अच्छी लगी वो मैं आपको बताती हूँ। ठीक है, पहली चीज़ कि जो यहाँ से एक कट होता है हर लहंगा और स्कर्ट में, पेटीकोट में भी होता है, वहाँ पे ना कई लोग ओपन दे देते हैं। तो जब हम लहंगा पहनते हैं तो ये जगह बेकार दिखती है और ये पैक नहीं हो पाती। यहाँ पे चैन होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है। तो इस वाले लहंगे में इन्होंने यहाँ पे चैन दे रखी है, नाड़ा दे रखा है। और ये वाला जो कपड़ा है ये कुछ इस तरीके का है, ऐसा, इसका नाम नहीं पता मुझे। ठीक है, और इसमें गोटा पत्ती का वर्क हो रखा है और देखो वर्क कितना हैवी हो रखा है। यहाँ से देखो, मैं पहन कर भी दिखाऊंगी लहंगा, तब भी देखना ज़्यादा अच्छे से समझ में आ जाएगा। ठीक है, और साथ में जब जो इसका जो कपड़ा है वो ट्रांसपेरेंट है तो अंदर लाइनिंग भी लगा रखी है। तो जो लाइनिंग का क्वालिटी है वो ये है, काफ़ी अच्छी क्वालिटी की लाइनिंग है और शाइन भी कर रही है, ताकि लहंगे में ट्रांसपेरेंट है ना तो उस लाइनिंग की शाइन ऊपर भी आए। और साथ में यहाँ पे एक लेज लगा रखी है जिसका रानी कलर है जो कि बहुत ज़्यादा प्यारा कलर है, बहुत सही लग रहा है। और इसमें जो गोटा पत्ती का वर्क हो रखा है ना, वो अलग से मतलब अलग से कपड़े को चिपकाया नहीं है, कपड़े को सिला नहीं है, वो लहंगा ही है, पूरा लहंगे में ही हो रखा है, ठीक है। तो और अब बात आती है, हम देखते हैं दूसरी चीज़, लहंगे का घेर। लहंगे का घेर इतना सारा है कि आप इतने कम प्राइस में, मैंने तो एक्सपेक्ट नहीं करा था और आप भी शायद ही एक्सपेक्ट करो कि इतने कम प्राइस में इतना घेर वाला लहंगा। देखो यहाँ से शुरू होता है घेर, ये ये और ये इतना सारा घेर है इस लहंगे में, मतलब मेरी पूरी वीडियो में ही कवर नहीं हो रहा, इतना सारा घेर है। काफ़ी अच्छा लगा मुझे ये स्कर्ट रहा इसका, ठीक है। और पूरे लहंगे में ही जैसे बॉटम में इसके गोटा पत्ती वर्क है, साथ में थोड़ा थोड़ा सा लहंगे के ऊपर भी, ऊपर की तरफ भी गोटा पत्ती वर्क है। साथ में इसका जो ब्लाउज़ है वो है अनस्टिच्ड ब्लाउज़, तो हमें उसको स्टिच्ड कराना पड़ेगा और हमें उसके लिए लाइनिंग भी खरीदना पड़ेगी। ये है ब्लाउज़ का कपड़ा, जो लहंगे का कपड़ा है एग्जैक्ट सेम है ब्लाउज़ का कपड़ा और काफ़ी अच्छी लंबाई चौड़ाई के साथ दे रखा है। किसी भी साइज़ का ब्लाउज़ इसमें आराम से बन जाएगा। कॉन्ट्रास्ट में इसमें दुपट्टा दे रखा है, देखो कितना प्यारा है। मतलब ये येलो कलर और उसके बाद मरून रेड कलर, जो कि वाइट कलर के इसमें वर्क वो प्रिंट हो रखा है। और जो चुन्नी है उसकी लंबाई बहुत ज़्यादा है, मतलब आप अगर सीधा पल्ला जो गुजराती पल्ला होता है उस तरीके की भी पहनोगे ना तो आराम से घूंघट में भी आ जाएगा, इतना बड़ा ये दुपट्टा दे रखा है। और साथ में इसमें भी प्रॉपर भरा हुआ गोटा पत्ती का वर्क है, बहुत अच्छी क्वालिटी के साथ। चुन्नी की चौड़ाई देखो कुछ इतनी है, चुन्नी की चौड़ाई काफ़ी है और चुन्नी की लंबाई भी बहुत सारी है। चुन्नी का कपड़ा एग्जैक्ट सेम है जैसा कि स्कर्ट का कपड़ा था, उसको अलग नहीं है, ठीक है। और ये बहुत लाइट वेट है और इसकी मैंने देखो यहाँ पर पहन के दिखाया है, तो मैंने जब चुन्नी की पटलियाँ बनाई, मैंने गुजराती स्टाइल में पहना है तो बहुत आसानी से पटलियाँ बन गई। वाला लहंगा मेरी तरफ से परफेक्ट है। अगर आप शादी में कुछ बजट में कुछ अच्छा देखना चाहते हो तो ये ले सकते हो और हल्दी वगैरह में भी काम आ जाएगा, ठीक है। तो नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट देखो लहंगे की पिक्चर देखो, पसंद ना आए पिक्चर में तो कहना, कोई भी इसका प्राइस देख के और पिक्चर देख के हर कोई ऑर्डर कर लेगा। तो मंगा लिया है बट एग्जैक्ट सेम आया ना तो बता कमाल ही हो जाएगा। प्राइस है थाउजेंड सिक्सटीन रुपीज़ और रेटिंग है थ्री पॉइंट सेवन की। पिक्चर रिव्यू है सिक्सटीन फिफ्टीन सिक्सटीन पिक्चर रिव्यूज़ में पड़े हैं और सारे पिक्चर रिव्यू में ये एग्जैक्ट वैसा ही बताया गया है जैसे ये पिक्चर में दिखाया गया है, ठीक है। अगर ऐसा आ गया तो क्या ही बात है। घेर तो बहुत ज़्यादा लग रहा है, इतना घेर मुझे नहीं लगता कि पॉसिबल होगा इतने कम प्राइस में। बाकी इसका लुक प्रिंट वगैरह देखते हैं हमें कैसा रिसीव हुआ है। कुछ इस तरीके की पैकेट में है और ये देखो ब्लैक कलर है, ब्लैक कलर तो मतलब कातिल होता है, बहुत सही लग रहा है। ये पहले हम इसका स्कर्ट ही देख लेते हैं। देखो डिज़ाइन वगैरह तो बिल्कुल वैसे ही लग रही है जैसे कि पिक्चर में है। और देखते हैं, हाँ घेर भी इसमें बहुत सारा है। ये देखो यहाँ से देखते हैं इसकी जो आ, बेल्ट वाले की चौड़ाई है काफ़ी अच्छी, किसी भी साइज़ में आ जाएगा। बाकी हम नाड़ा लगा के एडजस्ट कर सकते हैं। और हमें प्रॉपर एकदम स्ट्रेट मतलब बेल्ट जैसा लुक चाहिए कवर में तो हम इसको यहाँ से कट करा सकते हैं, तो हमारे साइज़ का भी बनवा सकते हैं। बाकी ये पूरा लहंगा स्टिच्ड आया है और देखो इसका बिल्कुल जैसे पिक्चर में दिख रहा था वैसे आया है। ये पूरा मिरर वर्क हो रखा है जो कि प्लास्टिक का मिरर है, वो मिरर नहीं है। और थ्रेड वर्क भी हो रखा है, बहुत अच्छी क्वालिटी का थ्रेड वर्क हो रखा है। ये इस तरीके से जैसे पिक्चर में दिखा रहा दिख रहा है बिल्कुल वैसा ही इसका वर्क हो रहा है। और इसका जो कपड़ा है वो जॉर्जेट है और बहुत अच्छी क्वालिटी वाला जॉर्जेट है। इतने कम प्राइस में मैं भी सरप्राइज़ हूँ कि इतना अच्छा लहंगा कैसे भेज दिया। साथ में ना इसमें घेर भी बहुत सारा है, मतलब जैसे पिक्चर में दिख रहा था उतना ही इसमें घेर है। मैं नहीं कहूँगी कि थोड़ा बहुत कम हो सकता है, बट इसमें घेर बहुत ज़्यादा है। ये मैं नीचे से पकड़ी हुई हूँ और ये पूरा लहंगा ही भरा हुआ है। यहाँ ऊपर से देखो कुछ ऐसा है और ये पूरा नीचे तक ऐसे ऐसे करके पूरा ही लहंगा भरा हुआ है। और इसमें ना लाइनिंग लगी हुई है क्योंकि इसका कपड़ा ट्रांसपेरेंट है, तो लाइनिंग का कपड़ा सेटिन है जिसकी क्वालिटी भी बहुत ज़्यादा अच्छी है। और इसमें नाड़ा डाल के नहीं दिया है। और दूसरी चीज़ ये कि देख, जैसे मैं बोल रही थी ना यहाँ पे चैन होना ज़रूरी है जहाँ पे नेड़ा बनता है, तो बहुत छोटा सा गैप दे रखा है, ज़्यादा नहीं है, तो वो इस तरीके से नाड़े में ही कवर हो जाएगा, तो इसलिए इसमें चैन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ओवरऑल इसकी क्वालिटी और जो है ना इसमें जो वर्क हो रखा है मिरर का वो चुभ भी नहीं रहा और बहुत अच्छी क्वालिटी के साथ है। मतलब आप कोई भी बिलीव नहीं करेगा, मैं भी, मुझे भी अभी तक नहीं हो रहा कि मैंने ये सिर्फ थाउजेंड रुपीज़ में लिया है, ठीक है। साथ में इसमें दुपट्टा है और ब्लाउज़ भी है और पूरा इतना ही हैवी ब्लाउज़ है। पहले दुपट्टा दिखाती हूँ। ये देखो ये है इसका दुपट्टा। दुपट्टा की जो वर्क है ये ये वाला पूरा इस तरीके से यूनिक पैटर्न में है, पूरा मतलब कट पैटर्न में है और ना यहाँ से भी कट पैटर्न में है। पूरे दुपट्टा इस तरीके से भरा हुआ है। ये है पूरे दुपट्टे की चौड़ाई और लंबाई भी बहुत सारी है, मतलब आप अच्छे से कैरी कर सकती हो इस दुपट्टे को, इतनी इसकी चौड़ाई है। इसका ब्लाउज़ देखते हैं, तो ये है इसका ब्लाउज़, ठीक है। इस ब्लाउज़ में ना इस तरीके के तीन कपड़े दे रखे हैं, साथ में इन्होंने अस्तर भी दे रखा है। ये देखो पूरे ब्लाउज़ की डिज़ाइन पूरी बना के दे रखी है, नीचे से ऊपर से। आपको सिर्फ डालना है, डिज़ाइन इसमें ही है और स्टिच करवाने से स्टिच करवा लेना। ये स्लीव्स की डिज़ाइन है तो पूरी डिज़ाइन बना कर दे रखी है। साथ में जो इसमें जो लाइनिंग लगी हुई है उसी कपड़े का इसमें लाइनिंग भी दे रखी है। जब पूरा ब्लाउज़ के साथ ये लहंगा पहना जाएगा तो बहुत ज़्यादा सुंदर लगेगा। मेरा अभी ब्लाउज़ नहीं बन पाया है इसलिए मैंने ऐसे ही पहन के दिखाया है टॉप के साथ। तो देखो कुछ ऐसा लग रहा है, मुझे तो काफ़ी अच्छा लग, मेरी तरफ से परफेक्ट है। अगर आपको लहंगा लेना है कुछ अलग तरीके का कम बजट में और बहुत यूनिक दिखने वाला तो आप ये बाय कर सकते हो। बहुत ज़्यादा सुंदर लहंगा है। बाकी आप मैंने पहना है तो उसमें देख ही रहे हो, लेकिन अगर ब्लाउज़ और बन जाएगा तो और ज़्यादा सुंदर लगेगा। ठीक है, तो नेक्स्ट दिखाती हूँ। अब कमेंट में ये बताना कि ये लहंगे का प्राइस कितना होगा। ठीक है, मैं इसका प्राइस आपको लहंगा भी दिखा दूंगी, उसके बाद भी नहीं बताऊंगी, एंड में बताऊंगी। ठीक है, क्योंकि आप गैस करना कि इसका प्राइस कितना होगा कि, और फिर बताना कि किस किस ने सही सही गैस किया था। blue कलर का है, पिक्चर रिव्यू 4.2 की इसकी रेटिंग है और ना पिक्चर रिव्यू भी दो तीन पड़े हुए हैं, ज़्यादा नहीं है। मेरा बार बार मेरे मुंह से प्राइस निकल रहा है क्योंकि इतना कम प्राइस है। मैं एक हिंट दे देती हूँ कि इसका प्राइस थाउजेंड से कम है। ठीक है, अब देखते हैं आया कैसे है। देखो ये पिक्चर है, अगर ऐसा आया हो तो क्या ही बात है, लेकिन वैसा ही आया क्योंकि मैं ऑलरेडी उसको ओपन कर चुकी हूँ और एग्जैक्ट ये पिक्चर जैसा ही आया है। ये इसका लहंगा है, स्कर्ट है और देखो आपके हैवीनेस से पता चल जाता है कि लहंगा कितना ज़्यादा हैवी है। ये देखो, ये इसका पूरा बेल्ट वाला पैटर्न है, बहुत सारा चौड़ा है, किसी भी साइज़ में आराम से आ जाएगा। और ये यहाँ से घेर बनाने के लिए इसमें प्लेट बना रखी है, साथ में इसका जो blue कलर है एग्जैक्ट पिक्चर जैसे लग रहा है। साथ में ये देखो नीचे ये वर्क हो रखा है, सीक्वेंस का वर्क है, थ्रेड में है, गोल्डन थ्रेड में, तो बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है। और साथ में इसमें यहाँ पे बकरम दे रखा है डबल। देखो एक तो जो लहंगा है ना उसी में एक एक्स्ट्रा बकरम लगा रखा है, दूसरा बकरम इन्होंने ना कैन कैन भी बोल सकते हैं, बकरम भी बोल सकते हैं, जो कि लाइनिंग दे रखी है, जो कि बहुत अच्छी क्वालिटी की लाइनिंग है, उसमें लगा के रखा है। तो मतलब ये लहंगा जो नीचे से पहना जाएगा तो इसका घेर अपने आप बनेगा और साथ में इसमें खुद ही इतना सारा घेर है कि मैं आपको इस वीडियो में पूरा तो देखो इतना घेर है, बहुत ज़्यादा घेर है, जो कि बहुत महंगे महंगे लहंगों में आता है। इतना घेर, इतना घेर इसमें दे रखा है। और कपड़े की क्वालिटी है ना वो जॉर्जेट है और बहुत अच्छी क्वालिटी का ही जॉर्जेट है। साथ में इसमें जो वर्क हो रखा है बिल्कुल भी ऐसे नहीं लग रहा है कि बहुत ज़्यादा लो क्वालिटी का वर्क हो या सस्ता है तो कुछ भी दे रखा हो, नहीं, बहुत ज़्यादा अच्छी क्वालिटी का वर्क है। ठीक है, अब मैं रुक नहीं पा रही इसका प्राइस बताने से, इसलिए मैं बता ही देती हूँ। इसका प्राइस है सिर्फ एट सिक्सटी एट रुपीज़ ओनली। बताओ किस किस ने सही गैस किया था कि इसका प्राइस इतना होगा। और ना इसका दुपट्टा देख के आप लोग और ज़्यादा शॉक्ड होने वाले हो, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा प्यारा दुपट्टा आया है और दुपट्टा पूरा हैवी है, भरा हुआ है, कट वर्क है इसका, ये देखो। और इसकी लंबाई भी बहुत सही है, ठीक है, और चौड़ाई भी अच्छी है, कुछ इतनी है चौड़ाई, ठीक है। और साथ में इसका ब्लाउज़ देखो, अब ये देखो, ये है इसका ब्लाउज़, ये ब्लाउज़ का बैक है, इस तरीके से दे रखा है, पूरा भरा हुआ बैक है। और ये है ब्लाउज़ का फ्रंट, जो कि बिल्कुल इस मतलब डिज़ाइन इसमें बना के रखी है कि आपको किस तरीके का फ्रंट स्टिच कराना है। और साथ में आपको लाइनिंग खरीदने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी, इन्होंने साथ में लाइनिंग भी दी है। मतलब इस ब्लाउज़ के नीचे जो लाइनिंग लगेगी वो अलग से दी है। मतलब सिर्फ इतने कम प्राइस में इतना घेर वाला, इतनी अच्छी क्वालिटी का लहंगा, साथ में इतना अच्छा दुपट्टा और ब्लाउज़ पूरा भरा हुआ और लाइनिंग भी दे दी, वो भी बहुत अच्छी क्वालिटी की लाइनिंग है। आप बाहर से खरीदोगे ना तब भी यही खरीदोगे जो कि उन्होंने साथ में ही दे दी। तो मुझे ये लहंगा मतलब ऊपर से भी ऊपर वाला लगा है। साथ में मैंने यहाँ पे पहन के दिखाया, देखो कितना सारा घेर इसमें है और कंफर्टेबल भी बहुत है। देखो इसमें कैन कैन सिर्फ नीचे लगी हुई है, इसलिए इसका घेर बिल्कुल निकल के आ रहा है। और पहनने के बाद तो आप देख ही रहे हो कि कितना प्यारा ये लग रहा है। तो मुझे ये परफेक्ट लगा। मतलब आप, मैं कह रही हूँ अगर आप भी, आपके यहाँ शादी नहीं है, बाद में कभी होगी तो ये लहंगा तो आप लेके रख लो, कभी भी काम आ जाएगा यार। इतने कम प्राइस में लहंगे कहाँ ही मिलते हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट देखते हैं, ये लहंगे की स्टाइल देखो कितनी ज़्यादा प्यारी लग रही है और इसका प्राइस भी बहुत ज़्यादा कम है, ठीक है। इसमें ये पूरा स्टिच्ड लहंगा है चुन्नी के साथ, ठीक है। और इसकी रेटिंग है फोर की रेटिंग, पिक्चर रिव्यू छः सात पड़े हुए थे और पिक्चर रिव्यू में ये वैसे ही दिख रहा था जैसे कि इन्होंने ओरिजिनल पिक्चर दी है और रिसीव भी बिल्कुल वैसा ही हुआ है। स्टिच्ड लहंगा है और इसका प्राइस है सिर्फ एट सिक्सटी वन रुपीज़ ओनली। तो पहले मैं इसका लहंगा दिखाती हूँ। जॉर्जेट या शिफॉन का कपड़ा है ये। इसका जो वो है नाड़ा वाला, ये इतना है तो किसी भी साइज़ में आ जाएगा। प्रिंट देखो कुछ ऐसा है, बहुत लाइट वेट शिफॉन है, बहुत अच्छी क्वालिटी का शिफॉन दे रखा है। साथ में यहाँ सेटिन का लाइनिंग दे रखी है जो कि बहुत लाइट वेट है। और ये देखो पूरे लहंगे का लुक कुछ ऐसा है, घेर भी इसमें बहुत सारा घेर है, ठीक है। और बहुत सॉफ्ट इसका कपड़ा लग रहा है। साथ में इसमें ब्लाउज दे रखा है जो कि जैसे पिक्चर में दिखाया था एग्जैक्ट सेम ही है ब्लाउज, ये देखो। लेकिन ब्लाउज़ का जो साइज़ है वो फ्री साइज़ है, तो हमें हमारे साइज़ का ब्लाउज़ इसको करवाना पड़ेगा तब हम इसको पहन सकते हैं। मैंने पहन के दिखाया, यहाँ साइड में पीछे से पिन लगा रखा है, स्लीव्स जैसे पिक्चर में दिख रही थी एग्जैक्ट सेम बना रखी है, पूरा नेक वगैरह की डिज़ाइन भी, फ्रंट की डिज़ाइन भी बिल्कुल एग्जैक्ट सेम है। बहुत ही प्यारा लुक आ रहा है, बहुत ही सुंदर लग रहा है। साथ में जैसे उसमें पिक्चर में चुन्नी दिखाई थी, बिल्कुल एग्जैक्ट सेम चुन्नी की डिज़ाइन बनाकर यहाँ पर दे गई, दी गई है, जो कि हम नेक में डाल लेंगे। बाकी पहना हुआ अभी देखो कुछ इस तरीके से डले के, मुझे तो बिना चुन्नी के भी ये बहुत अच्छा लग रहा था, बट चुन्नी भी बहुत स्टाइलिश है तो चुन्नी के साथ भी बहुत ज़्यादा प्यारा लग रहा है। ठीक है, तो नेक्स्ट दिखाती हूँ। नेक्स्ट जो लहंगा है मुझे थोड़ा सा बहुत ज़्यादा हैवी लग रहा था तो मैंने इसको पहले ही अनपैक कर लिया है, लेकिन ये अनस्टिच्ड आया है कुछ इस तरीके का। लेकिन ये पता है, ये देखो पिक्चर में कुछ ऐसा लग रहा था बट रिसीव थोड़ा सा डिफरेंट हुआ है, बट ये भी बुरा नहीं लग रहा है। पूरा वाइट कलर का लहंगा है, उस पर पूरा ओरिजिनल मिरर वर्क हो रखा है, तो ये अनस्टिच्ड है तो पूरा लहंगा खुला हुआ है इस तरीके का, यहाँ पे पूरा हैवी वर्क हो रखा है, लेकिन इसके ना मिरर काफ़ी चुभ रहे हैं और साथ में इसमें यहाँ पे सेटिंग की लाइनिंग दे रखी है, तो ये स्टिच्ड नहीं है ये वाला लहंगा। साथ में इसमें ये वाला सेटिन के ब्लाउज़ का कपड़ा दे रखा है कुछ ऐसे इतना, लेकिन ये ना इसमें बिल्कुल ओरिजिनल वाले मिरर लगे ना तो ये मिरर बहुत ज़्यादा चुभेंगे, तो इसको अवॉइड कर सकते हो इसको लेने के लिए, क्योंकि ये तो एग्जैक्ट वैसे पिक्चर जैसा आया भी नहीं है। साथ में ये ओरिजिनल मिरर लगे हैं तो आपको तो आपको चुभेंगे, साथ में जो आपके चल रहा है कभी निकल के गया या खड़ा है तो उसको भी भयंकर चुभ जाएंगे, बहुत मतलब चोट तक आ सकती है, ऐसे इसमें लगे हुए हैं। और ये है इसमें दुपट्टा दे रखा है, दुपट्टा का कपड़ा मुझे इसका बहुत ज़्यादा अच्छा लगा, हल्दी वगैरह के हिसाब से ठीक है, बट एक मिरर का इशू है इसमें, इस वाले लहंगे में, ठीक है। और इसका प्राइस मुझे याद नहीं, इसलिए मैंने इसमें यहाँ पे स्क्रीन पे लगा दिया है, तो आप चेक कर सकते हो। अगला दिखाती हूँ, ये वाला ग्रीन कलर का लहंगा है, मेहंदी, ये भी स्टिच्ड लहंगा है। देखो कलर मतलब जैसे पिक्चर में दिख रहा था एग्जैक्ट तो नहीं है, बट हाँ ये भी ठीक लग रहा है। ये देखो पूरा प्लेन है लहंगा और बहुत ज़्यादा लाइट वेट है, यहाँ पे बेल्ट पे वर्क हो रखा है और बहुत अच्छा जॉर्जेट का इसका कपड़ा दे रखा है और साथ में इस तरीके से नीचे से यहाँ पे डिज़ाइन दे रखी है। यहाँ पे सिल्क का एक मतलब वो दे रखा है, सिल्क का लाइनिंग दे रखी है और लहंगे का घेर वगैरह काफ़ी है, काफ़ी सही है। इसका स्कर्ट वाला पोर्शन है, फिर ना इसका ब्लाउज नहीं यार, ब्लाउज स्टिच्ड नहीं है, अनस्टिच्ड है, लेकिन जो ब्लाउज स्टिच कराने के लिए इसमें प्रॉपर ब्लाउज की डिज़ाइन बन रखी है, तो हम बिल्कुल ऐसे ही, हमें डिज़ाइन बताने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि इसमें ऑलरेडी डिज़ाइन बनी हुई आई है। साथ में ब्लाउज़ के लिए यहाँ पे लाइनिंग भी दे रखी है, ब्लाउज, ब्लाउज़ की डिज़ाइन काफ़ी अच्छी लग रही है क्योंकि पूरा स्कर्ट प्लेन है ना, तो ब्लाउज़ ये भरा हुआ है और इसमें ना बेल्ट भी दे रखा है, ये वाला बेल्ट है और ये है इसका दुपट्टा। दुपट्टे का पैटर्न थोड़ा सा अलग है, यहाँ पे देखो फ्लावर बना हुआ है और ये इस तरीके का है, तो काफ़ी अच्छा लगा। तो क्योंकि इसका ब्लाउज स्टिच नहीं है, सिर्फ ये स्कर्ट स्कर्ट मैं किसके साथ पहनूँ, तो इसलिए पहन के नहीं दिखा पाऊँगी, बाकी आप ऐसे ही देख लो। और ना एक चीज़ मैं आपको बहुत ज़रूरी बताऊंगी, आप ये मत बोलना कि मैं बहुत ज़्यादा बोल रही हूँ, लेकिन बहुत ज़रूरी है, बहुत ज़्यादा काम आएगी। meesho से जब भी कुछ प्रोडक्ट ऑर्डर कर रहे हो, या तो वो लहंगा हुए या कुछ भी हुए, तो उसमें आप लोग ये देख लेना कि जिस शॉप से आप, जैसे तो पहले तो आपको फ्रंट में जो चीज़ ऑर्डर कर रहे हो वही दिख जाएगी, फिर बाद में ये देख लेना कि ये किसकी शॉप है, शॉप का नाम वहाँ पे दिख जाएगा। मैं यहाँ पे स्क्रीनशॉट लगा दे रही हूँ, आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। वहाँ पे देखना उस शॉप पे कितने प्रोडक्ट पड़े हैं, उस शॉप की रेटिंग क्या है, उस शॉप के फॉलोवर कितने हैं। बहुत अच्छी रेटिंग हो, बहुत सारे प्रोडक्ट पड़े हो, बहुत सारे फॉलोवर्स हों, तभी वहाँ से ऑर्डर करना। अदरवाइज़ वहाँ पे अगर कोई शॉप है जहाँ पे एक भी प्रोडक्ट नहीं पड़ा है, ठीक है, और रेटिंग भी बहुत ज़्यादा ख़राब है, तो मतलब समझ लेना कि वो फेक सेलर है, ठीक है, तो वहाँ से ऑर्डर मत करना। ये मेरे साथ हो चुका है इसलिए मैं बता रही हूँ। मेरे ऑर्डर रिसीव होने के बाद मैंने शॉप चेक करी है तो वहाँ पे एक भी प्रोडक्ट उनका पड़ा नहीं था और रेटिंग भी बहुत ज़्यादा बेकार थी। तो अगर मैं पहले देख लेती तो मेरे साथ दिक्कत भी नहीं होती और पंद्रह से दो हज़ार का जो मुझे चूना लगा है वो भी नहीं लगता, ठीक है। और हाँ, मैं जो बता रही थी कि मेरे साथ भी झोल हुआ है, मैंने दो लहंगे ये वाले ऑर्डर किए थे meesho से ही, तो मुझे लहंगे रिसीव हुए, ठीक है। तो उसमें दो लहंगे डिलीवर दिखाने लगे, मुझे ये इतना बड़ा पैकेट रिसीव हुआ और इसके ऊपर लिखा है कि इसमें दो लहंगे हैं, ठीक है। इनके प्राइस ये ये हैं। पैकेट खोलने से पहले ही समझ गई कि कुछ तो झोल हुआ है। फिर मैंने जहाँ से लहंगे लिया वो वाली स्टोर का स्क्रीनशॉट मैं यहाँ लगाऊंगी। अब गायब ही हो गई, मिल ही नहीं रही वो हिस्ट्री, मुझे लगता है हो सकता है डिलीट हो गई हो। तो मैंने देखा तो उस पर ना एक भी लहंगे नहीं पड़ा हुआ था और उस पर रेटिंग भी बहुत ख़राब थी। लोगों ने, हर एक इंसान ने, जितने भी मतलब तीन हज़ार से ज़्यादा लोगों ने वहाँ पे रिव्यू दे रखे थे, सबने यही लिख रखा था कि हमारे साथ धोखा हुआ है, हमारा रिटर्न नहीं हुआ तो मेरा भी रिटर्न नहीं हुआ, ठीक है। तो मतलब वो इंसान जिसने मी-, meesho पे फेक आईडी बनाई थी, फेक स्टोर बनाई थी, वो करोड़ों में कमा के ले गया। सोचो जब तीन हज़ार लोगों ने वहाँ पे लिख के कमेंट किया है, लिख के रिव्यू दिया और कितने सारे लोगों ने ऑर्डर किया होगा और कितने सारे लोगों को कुछ तो भी रिसीव हुआ होगा। इसके जैसे इसमें दो लहंगे लिखा है और पता है इसमें क्या है अंदर, मैंने सिर्फ इसको इतना ही खोला क्योंकि मुझे पता है कि फटा हुआ, चित्था हुआ, गंदा, गटर की पड़ा हुआ सामान वो लोग भेजते हैं, तो मेरा हाथ लगाने की हिम्मत ही नहीं हुई। इस तरीके का कुछ अंदर है बट मेरा निकालने का मन नहीं है, पता नहीं क्या ही इसके अंदर होगा। और ना इसके रिटर्न का टाइम भी निकल गया, meesho वालों को कॉल भी कर रही हूँ, वो कुछ एक्शन भी नहीं ले रहे। तो ये वाली चीज़ मेरे मतलब पैसे भी गए, चीज़ भी यहीं पड़ी है और मुझे ओरिजिनल चीज़ भी मिली नहीं। इसलिए मैंने जो बताया कि किस तरीके से ऑर्डर करना, वैसे ऑर्डर करना, अदरवाइज़ इस तरीके के झोल हो जाएंगे और पैसे भी नहीं मिल पाएंगे। तो ओवरऑल बाकी लहंगे तो मुझे अच्छे लगे जो कि बाकी सेलर और बाकी meesho के सेलर्स ने भेजे, बट कुछ फेक लोग होते हैं जो इस सेलर की तरह, तो वहाँ हमें धोखा हो जाता है, जिससे meesho पे बीतती है सारी चीज़ें। तो ये थी आज की हमारी lehenga haul video. I hope कि आपको वीडियो बहुत अच्छी लगी हो। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को अगर अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं अगली वीडियो में।